दंगर छिछोरे भूधनाथ रिटरंज जैसे बड़ी हिट फिल्मों से ओर्डियन्स को जमकर इंटर्टेन्मेंट की डूस देने के बाद फिल्मेकर नितिश तिवारी की लेटिस्ट डायरेक्शन फिल्म बवाल 21 जुलाई को OTT प्लाटफर्म पर रिलीज हो चुकी है। ये ट्रैजिक रोमेंटिक फिल्म 2023 की मोस्ट अवीटिट फिल्मों में से एक थे। बता दे कि वरुन धवन और जानवी कपूर की जोड़ी पहली बार स्क्रीन पर नजर आई है। तो चलिए जानते हैं कि लोगों को ये फिल्म कैसे लगी। दरसल वरुन धवन और जानवी तारीफ की है। वही कई ने तो इस फिल्म को इस साल का सुपर हिट बता दिया है। तो वही कईों ने वरुन और जानवी की एक्टिंग की खूब तारीफ भी की है। बता दे कि एक यूजर ने तो ऐसा तकलिक दिया कि वरुन धवन अपनी एक्टिंग से हमीशा ही इन टेलर है। इस फिल्म में एक रिफ्रेशिंग यूनीक और डिफरेंट प्लॉट है। अच्छी तरह से बुनी गई है तो वही कई emotional moment शांदार performance है। आप सरप्राइज हो सकते हैं कि एक प्यारी सी love story वाले फिल्म में वर्ड वार और हिटलर का क्या combination है। लेकिन डिरेक्टर के लिए ये भी बता दें कि बवाल फिल्म में वरुड धवन ने टीचर का रोल प्ले किया है। वही जानवे कपूर ने उनकी पत्नी के रोल में दिखाई दी है। फिल्म के बाकी के कलाकारों ने मनोज पहावा और अंजुमन सकसेना है। मुकिश सिवारी ने भी फिल्म मे कॉमेंट करके जरूर बताएं।